24 अक्टूबर गुरुवार के दिन है गुरु पुष्य नक्षत्र। गुरुवार के दिन पुष्य नक्षत्र आने के कारण ये गुरु पुष्य नक्षत्र कहलाएगा और गुरु पुष्य नक्षत्र बहुत सारे शुभ योगों के साथ आ रहा है। इस दिन अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग पूरे दिन रहने वाला है, पूरा दिन रहेगा। और इसके साथ ही ये शुरू होगा गुरु पुष्य नक्षत्र 24 तारीख को सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट पर और अगले दिन शुक्रवार को ये 25 तारीख को सुबह सात बजकर चालीस मिनट पर समाप्त होगा। तो दीपावली से पहले का गुरु पुष्य नक्षत्र अपने आप में बहुत चमत्कारी है। वैसे आगे पीछे जब गुरु पुष्य नक्षत्र आता है तब भी ये बहुत शुभ होता है, लेकिन दीपावली से पहले का गुरु पुष्य नक्षत्र अपने आप में एक तरह का आप कहिए कि आपके भाग्य को जगाने वाला है। आप इस दिन कोई भी खरीदारी कर सकते हैं, कोई भी कार्य शुरू कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी जो भी आप चाहते हैं कि शुभ कार्य करें वो आप इस दिन कर सकते हैं, क्योंकि इसके स्वामी है गुरु, जो कि सुख समृद्धि देने वाले हैं, सारे रुके हुए कामों को शुरू करने वाले हैं। इसके साथ ही इसके मालिक हैं शनिदेव, जो कि हर काम को गति देने वाले हैं। तो इसलिए अपने आप में ये नक्षत्र बहुत ही शुभ है। इस दिन एक छोटा सा बच्चों के विवाह को लेकर काम करिएगा घर में ही। मैं निवेदन करूंगी विशेष तौर से कि माँ इस उपाय को कर ले, और मान लीजिए कोई कारण रहा हो कि माँ नहीं कर पाए तो बच्चों को इस उपाय को खुद ब खुद जरूर कर लेना चाहिए। जैसे कि आपने शुरू में ही देख लिया, हम एक हरे नींबू का उपाय करेंगे, बहुत आसान सा। इसके साथ घर में जो आपके किचन में रहती है एक चुटकी हल्दी, जो कि बच्चों का गुरुवार के दिन पुष्य नक्षत्र में तुरंत विवाह योग बनाएगी। बहुत आसान सा उपाय है। इसको शुभ मुहूर्त में करना है, कौन से शुभ मुहूर्त में करना है और कैसे करना है बता रही हूँ आपको, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारा मोटिवेशन है और आपका शेयर हो सकता है दूसरे किसी को लाभ पहुंचे तो आपको भी लाभ जरूर पहुंचेगा। गुरुवार के दिन गुरु पुष्य नक्षत्र, अभिजीत मुहूर्त इसका सबसे बड़ा शुभ संयोग है। दोपहर का गुरुवार के दिन जो अभिजीत मुहूर्त होता है उसमें इस उपाय को करिएगा। आप देखते जाएंगे कि आपको कोई और उपाय शायद करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, मुझे लगता है। क्या करना है आपको, एक हरा नींबू लीजिएगा। बाजार में पीले और हरे नींबू इस वक्त बहुत आ रहे हैं। आपको पीला नींबू नहीं लेना है, आपको हरा नींबू लेना है।
हरा नींबू, जो कि आप जानते हैं सभी कि बुद्ध का प्रतीक होता है, ज्ञान का प्रतीक होता है। आपके बच्चों विवाह के लिए सिर्फ और सिर्फ चाहिए एक नींबू। बच्चे खुद हों तो वो भी एक ही नींबू आपको चाहिए, बाजार से ले आइएगा। और चाहिए इसके साथ ही आपको थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी, जो आपके किचन में रहती है, पाउडर हल्दी चाहिए हमको। और इसके साथ चाहिए हमको दो लौंग, सिर्फ और सिर्फ दो लौंग चाहिए हमको। और ये तीनों चीज़ें लेके आप अपने पूजा घर में बैठें। और पूजा घर में बैठने के बाद सामने होना चाहिए विष्णु भगवान का चित्र या कृष्ण भगवान का चित्र। अगर कृष्ण भगवान का चित्र होगा तो चमत्कार हो जाएगा, और अगर विष्णु भगवान का चित्र होगा, गुरु भगवान का, तो भी उतना ही चमत्कार होगा। आपको एक दीपक सबसे पहले प्रज्वलित करना है विष्णु भगवान के सामने, शुद्ध देसी घी का, और उस दीपक में पहले तो थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी डाल दीजिएगा। और उसके बाद से आप पंचदेवों को याद करें, विशेष तौर से गणपति भगवान को याद करते हुए आपको जो बाकी बची हुई हल्दी है, जिसमें से आपने एक चुटकी दीपक में डाली है, बाकी थोड़ी सी हल्दी जो आपके पास लगभग आधा चम्मच हल्दी होनी चाहिए, इस हल्दी को आप पानी डाल के गीला कर लीजिए। गीला करने के बाद यानी कि थोड़ा सा एक घोल सा बन जाएगा, थोड़ा गाढ़ा होगा लेकिन घोल सा बनेगा, गाढ़ा गाढ़ा घोल हो। उसमें सबसे पहले डालें दोनों लौंग, इसमें डाल दीजिए थोड़े से दोनों लौंग डाल के उनको बाहर निकाल लीजिए, वो पीले हो गए हैं, थोड़ा सा सूख जाएंगे। और अब ये जो नींबू है इस पर पूरे पर लेप कर दीजिए इस हल्दी का, पूरे पर लेप करें हल्दी का। और पूरे पर लेप करने के बाद आप एक बार छोड़ दीजिए, दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए, चाहे बस थोड़ा सा हल्का सा सूख जाए इतना छोड़ दीजिए। और छोड़ने के बाद आपको इस पर कुमकुम लेकर, अब ये पीला नींबू हो गया हल्दी वाला, यानी कि वैसे आप पीला नींबू नहीं लेंगे, आप हल्दी वाला लेंगे जिस पर हल्दी लगी हुई होगी, जो कि शुभ होती है। विवाह शादियों में आप जानते हैं कि हल्दी की रस्म की जाती है, इसलिए हमें गुरुवार के दिन हल्दी का प्रयोग जरूर करना है। और अब कुमकुम लीजिएगा और इस पीले नींबू पर आपको शुभ विवाह लिख देना है। थोड़ी सी कुमकुम को गीला कर लीजिए, कुमकुम गीला करने के बाद इसके ऊपर तीली पर रुई लपेट के इसके ऊपर लिख दीजिए शुभ विवाह। और शुभ विवाह लिखने के बाद इस पर ये जो दो लौंग हैं पीले किए हुए, इनको दोनों को या तो ऊपर रख दीजिए। ऊपर रखने के बाद आप पीले धागे से या मोली से दोनों लौंग को लपेट सकते हैं, और या फिर अगर दोनों लौंग उसके अंदर गाड़ दिए जाएं, यानी कि दोनों लौंग ऊपर लगा देंगे तो भी आपका काम चल जाएगा। लौंग साथ रहने चाहिए नींबू के, मेरा मतलब ये है। और अब इस नींबू को हाथ में लेके सबसे पहले या तो आपको विष्णु चालीसा का पाठ करना है या बृहस्पति चालीसा का पाठ करना है। आप दोनों में से पहले से ही तैयार करके रखें, मोबाइल पास में रखें, मोबाइल में झट से निकलेगा बृहस्पति चालीसा या आपके विष्णु चालीसा, दोनों में से जो भी आप निकाल लें उसको पहले पाठ कर दीजिए। पाठ तीन बार करिए, छोटी सी चालीसा होती है। और अब इस नींबू को विष्णु भगवान के आगे अर्पित करें। बच्चे हों तो अपने विवाह की कामना के साथ और माता पिता हों तो बच्चों के विवाह की कामना के साथ रख दें। और उसके बाद से आरती करें। आरती करने के बाद आप खड़े होकर या तो इस नींबू को केले में छोड़ के आएंगे, केले की जड़ में अगर आपके आसपास हो। दूसरा ऑप्शन रहेगा आपके पास, आप तुलसी जी की जड़ में छोड़ सकते हैं इसको, जहां विष्णु भगवान का वास है वहां पर आपको इसको छोड़ना है। और इसके साथ ही अगर बरगद का पेड़ नज़दीक में हो तो बरगद के पेड़ की जड़ में भी छोड़ के आ सकते हैं। चौथा ऑप्शन है, कोई भी ना मिले कुछ भी, तो आप इसे पीपल की जड़ में छोड़ के आ सकते हैं। इस नींबू को आपको बाहर छोड़ के आना है। ये आपको दोपहर में काम कर लेना है, यानी कि पूरा दिन नक्षत्र रहेगा, पूरा दिन शुभ योग रहेगा। पूरे दिन में इसको अभिजीत मुहूर्त में ये इतना काम करने के बाद इसको बाहर शाम तक कभी भी छोड़ के आ जाए, जब आपको थोड़ा टाइम मिले तभी इसको छोड़ाएं, लेकिन छोड़े पुष्य नक्षत्र के दिन ही, अगला दिन नहीं आना चाहिए। पुष्य नक्षत्र के दिन इसको छोड़ दें। और जब छोड़े तो पीपल हो तो उसकी जड़ को, उसके तने को हाथ लगा के मन ही मन विनती प्रार्थना कर दें बच्चों के विवाह की। और बरगद का पेड़ हो, तुलसी जी हो, केला हो, जो भी हो, उनके तने को हाथ लगा के बच्चों के shighra vivah की कामना कर दें। माता पिता हो चाहे बच्चे हों, खुद हों। इतना काम आपको पुष्य नक्षत्र में करते ही आप देखेंगे दीपावली से पहले चमत्कार हो जाएगा। तुरंत बच्चों का रिश्ता, जहां बात चल रही है आपके मनपसंद की, जो रिश्ता हो नहीं रहा है वो ही पक्का होगा, वहीं शादी तय हो जाएगी। कमेंट बॉक्स में ओम गुरुवे नमः जरूर लिखना, गुरु भगवान की कृपा बनेगी, तुरंत विवाह होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।